पती पतनी अपनी जिन्दगी में खुशाली के लिए अक्सर मंदिर में एक साथ पूझा करते हैं लिगन एक मंदिर ऐसा है जहां अलग होने के डर से कोई भी पती पतनी एक साथ पूझा नहीं करते शिम्रा के पास रामपूर के मश्रू गाउं में एक दुर्गा माता का मंदिर है कहते हैं कि इस मंदिर में अगर पती पत्नी ने एक साथ माता के दर्शन कर लिए तो माता रुष्ट हो जाती है और इन दोनों को अलग कर देती है इस मंदिर को श्राइक कोची माता मंदिर के नाम से भी पूरे हिमाचर प्रदेश में जाना जाता है यहाँ दर्शन को जाने वाले दमपती एक एक करके मंदिर में घुसते हैं पहले पती दर्शन करके आता है और उसके बाद पतनी मंदिर में जाकर माता के दर्शन करती हैं। कहा जाता है कि इस इस्थान पर भगवान शिव ने गणेश और कार्थिके से भर्मान के चकर लगाने को कह था। जबकि गणेश ने मातापिता का चक्कर लगा कर कह दिया कि मेरा भ्रमान तो मातापिता के चर्णों में हैं। उनका विभा हो गया और कार्तिके ने कभी भी विवाना करने की कसम खाली। इस जगबर मातापारवती का मंदिर है और दर्वाजे पर गणेश जी अपनी पतनी सहित विराजित हैं। कार्तिके के विवाना करने की प्रण से आहद होकर मातापारवती ने शचराब दिया कि जो भी दमपती इस मंदिर में एक साथ पुझा करने आएंगे वो अलग हो जाएंगे। इसे श्राब के चलते कोई भी दमबती यहां एक साथ माता के दर्शन नहीं करते गांवालों का दावा है कि जिन लोगों ने एक साथ बंदिर में घुसने की भूल की वो कालांतर में अलग हो गए इंडिया न्यूज वैडल की रिपोर्ट